हेलो रिवान, वेलकम टो फार्मर ओक्स यूटूब चैनल, फार्मर ओक्स के यूटूब बेच्जूगेसना चैनल में आपका स्वागत है इन टोडेज वीडियो लेक्चर, वी विल स्टड़ी इन डेटेल अबाउट दे, कंजेस्टिव हार्ट फैलियर तो ये डिसिस के कूजिस के बारे में हम स्टड़ी करेंगे, उसके साइनन सिम्टम्स और उसकी डिटेल पैथो फिजिलोजिकल स्टड़ी हम करेंगे ये वीडियो लेक्चर के अंदर तो इसको हम स्ट में CHF कहते हैं और इसके अंदर जो मेन प्राब्लेम है वो है, जो हमारा हार्ट है उसके अंदर कंजेस्टिव होना और साथ में ये जो वेंट्रिकल्स जो होते हैं उनका एनलार्जमेंट होना तो ये डिसिस की जो डिटेल पैथो फिजियोलोजी है वो हम आज स्टड़ी करेंगे साथ में जो अलग-अलग मेडिकेशन्स होते हैं कि जो यूज होते हैं इने ट्रेट्मेंट आफ कंजेस्टिव हार्ट फैलियर जैसे की डिजोक्सिन की जो काडियक ग्लाइकोसाइड मेडिकेशन्स है और डिजिटालिस उसका में सोर्स होता है उसके बाद ये एनलेप्रिल है इवाब्राडिन है स्पाइरोन लेक्टॉन है मेटा प्रोलोल टैलमी सार्टन तो ये सब डिफ्रेंट मेडिकेशन्स है कि जो यूज की जाती है फॉर दर ट्रेट्मेंट आफ ए कंजेस्टिव हार्ट फैलियर तिसी को हम अब डिटेल में स्टडि करते है तो एक्सपर्ट लेक्ट्चर बाई अमर सर, मिस्टर अमर अमर रावल, आसिस्टम प्रोफेसर और फांडर आफ फामर रॉक्स थैंक यू फ्रेंड्स फर बी इने वन लेक्ट फैमिली आफ फामर रॉक्स अप्डेटिट रहिए फामा नोलिज्च ये साथ एक्सेस करिए आप स्टॉर पर से डाउनलोड कर सकते हैं लिंक अमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दी है तो सबसे पहले समझें कंजेस्टिव हाट फैलियर के बारे में तो इट इस एक क्रोनिक प्रोग्रेसिव कंडिशन देट अफेक्ट द पंपिंग पाउर अफ आवर हार हार्ट मसल तो यहाँ पर समझें कि कंजेस्टिव हाट फैलियर के अंदर होता क्या है तो यहाँ पर क्या अफेक्ट होता है हमारा हार्ट और हार्ट के अंदर भी पर्टिकुलर्ली जो फंक्सन है हार्ट का कि उसका जो पंपिंग पाउर कि हार्ट का जो पंपिंग पाउर ह वो affect होता है and उसके heart muscles कि heart की जो muscles होते है वो यहाँ फे affect होते है as well as उसके कारण उसका जो pumping power होता है कि heart जो है वो एक physiological pump का है कि जो हमारे body के सब भी organs and organ system की और blood जो है वो अच्छे से pump करता है तो CHF के अंदर हमारा heart ही जो है उसका failure होता है और normal heart के compare में हम देखे तो congestive heart के अंदर क्या होता है कि thickening of the ventricular chambers and smaller filling capacity and ejection of blood कि जो ventricles होते हैं heart के उनकी जो filling capacity है वो small हो जाती है और साथ ही उनका जो ejection है power as well as जो pumping power है वो काफे reduce हो जाता है तो यह chronic progressive condition कही जाती है तो यह याद रखिए of the first point तो congestive heart failure या फिर CHF जो है उसके अंदर mainly क्या problem होता है तो यह आपको याद रखना है कि pumping power जो है वो affect होता है in congestive heart failure के अंदर simply refer to as a heart failure कि जब heart fail होता है वो condition मतलब की congestive heart failure this means less oxygen उसका मतलब क्या है तो उसका मतलब यह है कि less oxygen is reaching the organs and muscles which can make the feel tired and sort of breath यह काफी important point है फिर से एक बार अच्छे से समझे उसको क्या कह रहा है कि यहाँ पे क्या हो रहा है कि heart आपका fail होता है heart आपका fail होता है heart का main function तो pumping का है उसका pumping power जो है वो reduce होता है अब pumping power reduce होगा तो जो अलग-अलग organs और organ system के और जो blood पहुचता है उसके amount में भी reduce होगा और हमें पता है कि blood के साथ oxygen भी carry होता है तो उसका मतलब यह हुआ कि less oxygen जो है काफी कम amount में oxygen हमारे organs के और पहुचेगा और साथो साथ organs related muscles अब समझे कि हमारे body को दो चीज की सबसे ज़्यादा जरुरत होती है continuously एक तो सभी organs को पहुचना चाहिए अच्छे से blood blood supply सभी organs को continuously होना चाहिए कि blood जो है वो अपने साथ nutrients भी carry करता है fluid भी carry करता है और साथ में second उसके अंदर dissolve होता है oxygen तो सभी organs के healthy function के लिए ये दोनों चीज की सबसे ज़्यादा जरुरियत होती है और उसी के लिए हमारे body के अंदर heart होता है कि जो heart अलग अलग जो अमारे जितने भी organs से organ system है सभी की और proper amount के अंदर heart जो blood और उसके साथ रहा oxygen पहुचाने का काम करता है अब समझे कि ये pump ही थोड़ा fail हुआ है उसका failure हुआ है तो उसके करण जो है वो capacity जो है वो reduce होती है जैसे कि एक simple example लेते है हम कि आपके गर में जो समझे कि पानी को पानी की टंकी के अंदर जब हम पानी चड़ाते हैं तो उसके लिए motor यूज़ करते हम motor या फिर जो pump होता है उसको यूज़ करके हम यहाँ नीचे ground floor से उपर के और जो है जो टंकी होती है वहाँ पे हम water जो है वो pump करवाते है अगर समझे कि आपकी ये motor में कोई खराबी आई है उसके अंदर कोई कच्रा आ गया है या फिर उसका failure हुआ है तो क्या होगा उसकी जो capacity है उसके उपर effect होगा कि वो अच्छे से काम नहीं करेगे और काम नहीं करेगे तो proper amount में जो water है वो आपके अलग-अलग tankyों के अंदर नहीं पहुचेगा resulting क्या होगा deficiency होगी कि जितने amount में आपको पानी चाहिए वो मिलेगा नहीं same like that heart जब heart का failure होता है तो heart के failure के कारण हमारी body के लिए जो important blood और oxygen जो है वो कम amount में मिलता है अलग-अलग organs को तो ये है main concept of a congestive heart failure तो अब समझे heart and CHF our heart is a muscles हमारा जो heart है वो एक muscles है and its job is to pump the blood throughout our circulatory system और जिसको हम क्या कहते है cardiovascular system as well as cardiovascular system का जो हमारा heart है कि जो हमारा cardiovascular system का हमारा heart वो पूरे circulatory system के अंदर blood को जो है वो pump करता है और उसके लिए helpful रहते है blood और उसके अंदर mix of oxygen ये दोनों को carry करने का काम जो है heart का है और उसको pump करवा के अच्छे से अलग-अलग organs के और पहुचाता है nutrients और जिसके करन less oxygen is reaching the organs and muscles which can make feel tired and sort of breath अब breathing जो है आपके sort होंगे और जब oxygen कम मिलता है blood supply reduce होता है तो जिसके करन पेशन को fatigue जिसी condition tiredness होता है थकान होती है और ये है उसके symptom so CHF is a complex clinical syndrome characterized by abnormalities of left ventricular function यहाँ पे समझे most important point है ये कि हमने अभी जो जाना reason जाना कि heart के जो muscle से वो weak होते है as well as उसकी जो pumping capacity है pumping power है वो affect होता है तो वो किस तरह से affect होता है तो क्या होता है वहाँ पे abnormality of the left ventricular function तो यहाँ पे देखिए right ventricle और ये है left ventricle in normal heart और ये बीच में septum अब heart failure के अंदर क्या होता है ये जो left ventricle है उसका enlargement होता है दो condition होते हैं चाहे वहाँ पे enrollment होगा बट enlargement होगा बट वहाँ पे क्या होता है fat deposition होता है समझो या फिर वहाँ पे जो है वो congestion होता है जिसके कारण उसका जो pumping power है वो reduce होता है and neuro hormonal regulations which are accompanied by effort intolerance intolerance होता है पेशन को fluid retention होता है and reduce the long life कापकी जो life है वो उसके कारण जो है वो reduce होती है because जो normal ventricles होते है right या फिर left और उसमें भी जो specially left ventricle आप देखेंगे तो उसका enlargement होता है उसका क्या होता है enlargement आप यहाँ पे diagram के अंदर देख सकते है कि ये वाला left ventricle का ये area अब next ये वाले diagram में देखिए ये ventricle जो है वो enlarge हुआ है ये वाला ventricle जो है वो enlargement आपको completely देखने को मिलेगा तो ये वाला left ventricle के compare में ये left ventricle जो है उसका क्या हुआ है abnormality हम कहें सकते है abnormality of ventricular function कि जिसका जो काम है pumping the blood towards the various part of the body heart failure is a complex clinical syndrome that can result from any structural or functional cardiac disorder that impairs the ability of the ventricles to fill fill with or eject the blood कि blood की blood जो है उनके अंदर fill up करवाना या फिर blood को eject करवाना कि blood जो है वो पहले feel होता है उसके अंदर और फिर जो है अलग-अलग organs की और pump होता है तो ये capacity जो है उनकी alter होती है और जिसको हम कहें सकते हैं कि structurally या फिर functionally cardiac disorders cardiac disorder that impairs the ability of the ventricles कि जो left ventricle का है या फिर right ventricle तो right ventricle के अंदर समझे कि feeling की बात है और left ventricle से pumping की बात है तो वो जो है वो infect होगी यहाँ पे specially affect होता है और जिसके कारण patient जो है वो अलग-अलग difficulties face करता है तो अब जानते हैं हम different causes of congestive heart failure causes क्या है वो अच्छे से समझना जरूरी है तो सबसे पहला जो reason है that is cholesterol तो cholesterol and other type of fatty substances can block the coronary arteries जो coronary arteries होती है वहाँ पे जो क्या होता है उनकी अंदर या फिर उनकी आसपास जो है वो fatty substance जो है वो जमा होते है और जिनके करण वो जो arteries से क्या हो जाती है ब्लॉक हो जाती है due to the cholesterol as well as other type of fatty substance कि यहाँ पे देखिए कि जो heart की आसपास रहे जो blood vessels है ये blood vessels का आप ये diagram में देख सकते कि जो fat यहाँ पे deposit हुआ है तो fat deposit के करण उसका जो अंदर का जो internal diameter है वो हो जाता है reduce कि ये समझो कि normal diameter इतना है this is the normal बट समझो कि fat deposit के करण क्या होता है उसके आसपास इस तरह से जो fatty deposit होता है fat deposit होता है तो fat deposit के करण आप देखिए ये इसका जो diameter और ये वाला diameter क्या होगा है reduce होगा है अब ये diameter reduce होगा तो समझो कि वहाँ पे आसपास भी समझो कि fat deposit होता है तो artery या फिर जो vessels है blood vessels उसके असपास या फिर उनके अंदर fat deposit होने के करण वहाँ पे blockage होगा या फिर वो block हो सकती है या फिर narrow हो सकती है दो condition यहाँ पे हम सोच सकते है कि वो जाहे block हो जाए completely या फिर वो narrow हो जाए और उसकी जो diameter है वो reduce हो साथ में surface area हम देखे तो surface area उसका थोड़ा increase भी हो सकता है कि समलोग कि ये अंदर की और है बढ़ वही fat समझो कि बाहर की और भी deposit होता है तो वो fat के कारण उसका जो हम कहे surface area increase होकर surface area increase होना मतलब की हम कह सकते है enlargement तो ये है primary cause कि ये हम कह सकते है कि that is the first issue or reason that cause the congestive heart failure आगे सिखते है next जो problem that is coronary artery disease और coronary artery disease की जिसके अंदर ये coronary arteries का जो है वो block होना या फिर उनका होना narrow और जो reason जो है वो उपर हमने समझी लिया कि deposition of fatty substances like cholesterol and other fat substances तीसरह के congenital heart defects है कि heart related birth defects ही है कोई तो इसके करण भी heart failure हो सकता है number four हम देखे तो severe lung disease lungs के disease के करण भी वो आगे जाके आपके heart को infect कर सकते हैं और जिसके करण congestive heart failure हो सकता है number five वो है diabetes diabetes के करण हमने देखा था कि जब diabetes का हमने लेक्चर बनाया था उस वक्त ये एक point हमने डिसकास किया था कि diabetes के जो risk factor है या फिर diabetes के करण जो होने वाले complications है उसके अंदर एक complication है congestive heart failure because कि diabetes के अंदर जो blood sugar का जो समझो कि fluctuations रहता है तो उसके करण अलग-अलग organs जो है वो हमारे damage होते हैं उसी में से heart, kidney वगेरा जो है वो priority में रहते हैं फिर है severe anemia anemia बट उसमें भी severe कि जिसके अंदर जो हम HB कहें तो less than 8 HB जब किसी person का है hemoglobin तो ऐसी condition में भी CHF हो सकता है hyperthyroidism कि जब आपकी overactive thyroid gland excessive amount में T3 and T4 जो है वो उनको release करती है और reduce होता है आपका TSH कि T3 and T4 कि जो thyroid hormone से उनका secretion increase होना as well as reduce होना TSH का फिर number 8 हम देखें तो abnormal heart rhythm कि जिसको हम cardiac करिद्मिया कह सकते हैं pedicardia या फिर tachycardia कि जो regular heart rhythms होते हैं heartbeats होते हैं कि जो 60 से 100 होते हैं तो उससे reduce होना या फिर उससे increase होना तो ये दो conditions के कारण भी जो है वो CHF हो सकता है these are the main causes और reason तो ये है disease या फिर defects कि जिनके करण आगे जाके condition हो सकती है congestive heart failure की अब ऐसे जो reasons हम जानेगे कि जो हम खुद अपने तरु से हमारी body को damage करते हैं जैसे कि stress and sedentary lifestyle stress and sedentary lifestyle जैसे कि आप जो है वो exercise कम करते हैं excessive खाना खाते हैं और साथ में food भी है वीट आपकी ऐसी कि आपके खाने में junk food ज्यादा है soft drinks वागर आप ज्यादा लेते हैं excessive warmth के अंदर है और दूसरे वर्ड में कहें तो unhealthy खाना as well as आपकी sedentary lifestyle तो वो है सबसे पहला एक reason कि जिसके करण जो हमने previous slide में देखे वैसे अलग-अलग diseases हो सकती है और उसका एक symptom बनता है ये congestive heart failure उसके बाद smoking smoking as well as excessive smoking smoking वो भी एक reason बनता है आगे जाके then over body weight over body weight की जिसको हम कहते है obesity की यहाँ पर देख सकते हैं कि patient या फिर person जो है वो excessive इस टाइब की जो lifestyle के sedentary lifestyle भी एक reason है obesity का और obesity के कारण पर आगे जाके CHF हो सकता है alcohol consumption एक और reason है कि alcohol consumption as well as excessive amount में तो excessive alcohol consumption आपके liver को भी damage करते हैं और साथ उससाथ आपके अलग-अलग organs damaged होते हैं और उसमें heart भी एक है और heart related जो problem that is congestive heart failure high fat diet आपके diet के अंदर excessive warm के अंदर fat present है तो इसा खाना की जो excessive इसके अंदर fat की यहाँ आप देख सकते है excessive fatty इसा नहीं कि यह इस टाइब का food लेना ही completely बन कर देना चाहिए food आप ले सकते हैं बट proper limit में use करें और साथ में proper जो है आपके exercise भी होनी चाहिए तो बले इस टाइब का diet है बट सामने exercise भी नहीं है high fat diet plus less exercise in life तेसे reasons आगे जाके CHF के causes बनते है number seven that is high sodium in diet diet के अंदर आपका salt ज्यादा है और salt ज्यादा है तो उसके करन आपका जो blood pressure है वो increase होता है और blood pressure enhance होता है तो heart के उपर भी वो जो है वो burden आता है और वो burden के कारण heart failure हो सकता है number eight that is heavy case caffeine consumption कि आप जो है वो heavy amount में caffeine का consumption करते है and number nine that is unhealthy diet कि unhealthy diet का increase होना कि normally समझे कि कुछ महिने में एक दिन या फिर 15 दिन में एक दिन आप इस टाइप का कुछ junk foods वगेरा लेते है बट समझे कि आपने इसा routine ही बना दिया है इस type के food का तो उसके करण क्या होता है fat जो है वो फिर deposit होता जाएगा उसके करण obesity भी हो सकती है और उसके करण कि जो आपकी sedentary lifestyle हो जाती है साथ में stress भी involved होता है कोई ने कोई reason से salt consumption जादा है alcohol दे सब भी reason आगे जाके causes बनते हैं congestive heart failure के लिए risk factor of congestive heart failure the following risk factor may cause the heart failure but a combination of factor also increase the risk of heart failure कि ऐसे कौन से conditions कि जो आगे जाके आपके लिए reason बनते हैं कि ये risk है आपके लिए कि following are the risk factor may cause heart failure कैसे risk factor की जो reason बनेंगे heart failure के लिए तो that is high blood pressure high blood pressure second coronary artery disease की जो अभी हमने main causes के अंदर भी देखा heart attack then diabetes उसके अलावा हम देखे तो sleep apnea तो ये आपके लिए एक नया point होगा मैं आपको समझाता हूँ तो जब normally हम जब सोते हैं तो जो ये जो उलवा होता है और ये हमारी tongue है और ये soft palate तो उनके जो हम breathing कर सकते हैं सोते समय बट sleep apnea के अंदर sleep apnea के अंदर ये जो है वो यहाँ पर blockage होता है airway आपका block होता है जिसके करण जब आप सोते हैं तो उस वक्त आपको breathing करने में difficulty होती है तो अगर समझे कि आपको ऐसा कोई भी problem है तो तुरण जो है वो diagnosis करवा के treatment जो है वो start करवानी चाहिए because अगर sleep apnea आपको है तो sleep apnea के करण क्या होगा कि oxygen जो है आपके body में कम जाएगा as well as इसके जो risk factor है कि आगे जाके फिर congestive heart failure हो सकता है then congenital heart defects कोई भी heart defect है birth defect के करण भी हो सकते कि जो birth defect होती है heart related तो उसके करण भी हो सकता है and use of alcohol so these are the risk factor of CHF symptoms जान लेती है अब उसके तो fatigue सबसे पहले तो fatigue उसका main symptom है कि person जो है वो ठक जाता है जैसे आप जिस तरह से देख सकते है कि जो battery जैसे low हो जाती है same like that हमारी भी body की battery always low रहती है है मतलब की ठकान रहती है energy कम हो जाती है हमारी body की और energy कम हो जाती है तो ठकान होना जो है वो जायज है फिर activity आपके decrease हो जाती है कि जो actively आप काम करते है routine कोई भी तो वो अच्छे से नहीं हो पाता जिसको हम कहते है थकान की वज़से बट उसके कई बार reasons हो सकते है CHFB cough होता है patient को especially supine cough edema होता है मतलब की जो inflammations देखने को मिलते है आपके अलग-अलग body parts पे वो shortness of breath सास लेने में problem होना as well as shortness होना breathing के अंदर reduce ability to exercise अब जब आपके अंदर थकान होगी तो आप exercise नहीं कर पाएंगे heavy work कोई होगा तो वो नहीं कर पाएंगे तो even समझे के आपको एक जगा से दुसरे जगा पर जस्ट वाकिंग करना है तो भी आप नहीं कर गाएवन आपको steps चड़ने है तो भी वो नहीं पॉसिबल होगा और जल्दी से जो है वाप थक जाओगे थकान होगी लेक ओफ एपेटाइट भूख कम लगती है और नौज्या जैसा होता है रैपिड और इरेगुलर हार्ट बेट हार्ट बेट रैपिड होते है या फिर वो इरेगुलर हो जाते है चेस्ट पेन ये एक सिम्टम बनता है कि यहाँ पे चेस्ट के अंदर जो है वो पेइन होना अगर हार्ट एटेक के करण आपको हार्ट फेलियर हुआ है तो उसके अंदर एक सिम्टम बनता है यह चेस्ट पेन तो आपने चेस्ट पेन का जब लेक्चर आपको समझाया था डेटिल के अंदर एंजाइना के बारे में तो एंजाइना पैक्टोरिस्क का जो एक सिम्टम उसका एक reason था that is कि उसके करण जो है वो congestive heart failure भी हो सकता है अब जान ये complications कि किसी को congestive heart failure है तो उसके करण क्या आपके जीवन के अंदर आपकी life के अंदर कौन से complications जो है वो आ सकते हैं तो first complication that is kidney damage और failure kidney damage होती है kidney damage की होती है because heart failure के कारण low blood volume proper amount में जो blood चाहिए kidney को वो पहुचता नहीं और जिसके कारण ये kidney का होता है failure तो जब आप kidney failure के बारे में study करते हैं तो उसके जो causes होते हैं कि inflammation and vasculitis, nephrotoxic drugs लेने के कारण low blood volume and heart failure जब heart failure होता है तो insufficient amount में oxygen और blood supply होता है kidney की और उसके करण जब blood volume भी low हो as well as oxygen भी उसको reduce amount में मिले तो kidney जो है वो damage होती है उसका failure होता है cardiac arrhythmia होता है कि irregular heartbeats जो हम कहते हैं already ये वड़ा lecture भी हमने already आपके लिए बनाए हुआ है तो उसमें भी हमने देखा था कि cardiac arrhythmia के कारण भी congestive heart failure हो सकता है hypotension हो सकता है मतलब की blood pressure reduced भी हो सकता है heart rhythm के problem सोचते हैं irregular heartbeats, thrombocytopenia भी हो सकता है patient को फिर आगे जाके आपके bone marrow suppression हो सकता है, liver खेंदर toxicity हो सकती है as well as liver damage हो सकता है and heart के valves related भी problem हो सकता है कि जब आपका heart के जो ventricles में problems आते हैं तो वो आगे जाके आपके heart के valves को भी infect कर सकता है so must visit your doctor when fainting कि जब आपको fainting हो, fainting मतलब की loss of consciousness कि जैसे अचानक से patient जब बेहूस हो जाता है, कि जो बेहूस ही होती है यहाँ पे देखिए कि ये वाले डायाग्राम के according to कि ये वाला जो डायाग्राम है, वो suggest करता है condition of a fainting fainting मतलब कि जब patient अचानक से बेहूस हो जाता है loss of consciousness होता है short time, for a short time, long time के लिए नहीं, short time के लिए कि suddenly अचानक से जो है आपका जो patient है, वो हो जाता है बेहूस, कोई भी patient short time के लिए हो जाता है बेहूस हो जाता है, fainting होता है because of temporarily insufficient supply of oxygen to the brain कि brain के अंदर जब proper oxygen नहीं पहुचता because oxygen carrying capacity reduce होती है as well as blood supply reduce होता है जिसके कारण ये problem जो होता है, fainting का फिर, so जब भी आपको ऐसा हो तो तुरंत बीना किसी रुकावट के तुरंत आपको जो है वो visit करने चाहिए डॉक्टर को अपना diagnosis जो है वो करवा लेना चाहिए because यहाँ पे जो है वो आप कोई भी risk नहीं ले सकते कि जब भी अचानक से इसा fainting जैसा होता है तो तुरंत एक बार diagnosis करवा कि अपना जो doubt है वो clear करवाना चाहिए because उससे reason पता चलेगा कि what is the reason behind fainting तो CHF के अंदर भी patient को जो है वो fainting हो सकता है तो this is one of the reason of the CHF तो अगर समझो कि किसी को भी अचानक से fainting होता है loss of consciousness अचानक से person बेहुस हो जाता है तो तुरंत बिना किसे देर किये उसको hospitalized करके diagnosis जो है वो करवा लेना चाहिए कि जिससे आगे जाके कोई दूसरे complications ना हो फिर जब आपके heartbeats जो है वो irregular हो जाते है कि regular में से irregular होना कि जो normal heartbeat होते है उसके जगह irregular हो जाते है या फिर rapid होते है with shortness of breath, chest pain and fainting तो यह सब जब combination होता है तो भी आपको तुरंत जो है वो अपना diagnosis करवाना चाहिए sudden severe shortness of breath तो यह एक advice भी कि समझे कि आप patient counseling करते है कोई pharmacist या फिर nursing staff या फिर कोई medical staff जब patient counseling करते है तो यह भी उनको बताना चाहिए कि जब भी कोई person इस तरह के complications उसको होते है तो तुरंत जो ही वो diagnosis करवा के treatments चालू करवानी चाहिए अगर severe weakness होना लगे कि अचानक से बीना किसी reasons कि आपको ऐसा लगे कि weakness फिल हो रही है और साथ में उपर में से कोई symptom देखने को मिल रहे है तो must visit your doctor coughing up the pink यह वाला देखिए यह diagram के according to कि जो cough है वो उसके अंदर जो pinkies जो cough आपको देखने को मिलना कि coughing up pink तो यह जो है क्रिजन है फिर formy mucos mucos जो है वो formy हो जाना and edema यह देखिए कि यह जो edema जो है आप देख सकते है कि आपके हाथ पे अरिके अंदर इस तरह से inflammation रहता है face पे इसाथ कोई inflammation देखने को मिलता है और यूजली स्वेस से यह जो legs को देखके ही पता चलता है कि edema है तो must visit करके आपके जो doubt से वो clear करवाने चाहिए and जो reason जान दिलने चाहिए कि edema जो है वो क्यों हुआ है और अगर edema होने का जो reason आपको पता चलता है कि CHF है तो तुरंथ आगे जो है वो उसके prevention step as well as treatment start करवानी जरूरी होती है तो what is the diagnosis of CHF that is electrocardiogram कि जो हम कहते है कि ECG electrocardiogram निकला जाता है patient का exercise stress test किया जाता है ecocardiogram जो हम कहते है कि जो ecocardiogram किया जाता है कि transducer को ये heart region में रखके ecocardiogram निकला जाता है chest का x-ray किया जाता है as well as angiography heart catheterization किया जाता है CT scan किया जाता है and MRI तो ये है उसके diagnosis of CHF अब जानते हैं उसके prevention के बारे में तो prevention is the better than क्योर के गर संजू के पाहले से ही person prevent करता है तो आगे जाके ना ही उसको medicines लेनी की जरूरत है ना ही कोई surgery की ना ही कोई treatment की तो सबसे पहले तो जो habits से की smoking के कारण CHF हो सकता है तो you must have to quiet your smoking second if you are a person of high blood pressure then always keep your blood pressure control by taking the proper regular medication कि जब कोई hypertension का patient है high blood pressure का patient है तो उसको अपना जो blood pressure है वो always maintain रखना चाहिए regularly medications लेने चाहिए कि जिसके कारण आपका blood pressure जो है वो प्रॉपर regular रहे और proper control में रहे फिर बात आती है diabetes को भी control करने कि उसको manage करने की कि जो sugar level है वो आप अच्छे से अपना maintain रखे कि जिसके करन भी आगे जागे कोई complications ना कि because excessive sugar होना as well as अचानक से उसका down होना मतलब कि जो fluctuations होते हैं sugar के अंदर तो वो आपके अलग-अलग organs को damage करते हैं थोड़ा से running कर सकते हैं cycling कर सकते हैं बहुत सारे options available होते हैं exercise के तो जरूर से exercise करनी चाहिए eat the healthy food कि जो हम देखते कि अलग-अलग हम vegetables देखे as well as fruits होते हैं जरूर से आपके खाने के अंदर ये होने ही चाहिए कि vegetables as well as fruits कि जो आपको proper healthy diet provide करेगे आपका जो weight है वो healthy maintain रखे तो ये एक और advice है ये समझे कि prevention के step समझ सकते हैं advice करे सकते हैं as well as home remedy भी है कि जिसके कारण ये सब problem से हम बच सकते हैं reduce and manage the stress even समझे कि आपके पास इसा कोई patient आते हैं तो counseling के दरान ये जो है वो advises भी आप हम दे सकते है patient को as well as जो भी कोई ये lecture को attend कर रहा है तो ये जो habits हमेशा बनाने चाहेगी कि ये जो है वो problem किसी को भी हो सकता है ये सब reasons के करण तो ये जो reasons ही हम होने ना दे तो आगे जाके ना ही CHF होगा और ना ही उसकी treatment करने पड़ेगी तो advise है to avoid the alcohol and the last do instant diagnosis in any of symptom of CHF कि कोई भी symptom जब आपको लगे तो ये भी एक prevention ही है as well as आपके लिए advise है कि instant diagnosis कि कई बार हम क्या करते हैं lightly लेते हैं conditions को रागे जाके फिर वो light condition जो heavy हो जाती हो जिसके करण ऐसे complications होते हैं कि जिसके करण वो जानलेवा हो सकते है life threatening बन सकता है तो these are the preventions of CHF अब जानते हैं main that is a treatment तो what is the treatment of CHF तो सबसे पहले कि जो congestion है कि जो blockage है congestion है उसको जो है उसमें से relief देना patient को कि relief of congestion also the low cardiac output and symptom and restoration of cardiac performance कि जो हम symptom based बात करें कि जब congestion होता है heart failure के अंदर तो congestion को relief करवाने के लिए अलग-अलग medications जैसे कि ionotropic drugs जो हम कहते हैं जिसमें cardiac glycoside digitalis का main chemical constituent disoxin फिर dobutavine करके medication आती है embryon है mildrinon वगेरा options रहते है ionotropic drugs के अंदर diuretics के अंदर furosemide as well as thiazide diuretics कि जो congestion को relief करवाने में help करते as well as low cardiac output फिर vaso dilator कि जब vaso मतलब कि blood vessel को dilate कर दे तो भी congestion जो ही वह कम होगा कि blood vessels जब contract हो जाती है तो उनको dilate करवाने के लिए ACE inhibitors या फिर AT1 antagonist और angiotensin receptor blockers जो हम कहते है ARBs कि like enalapril है hydrolisyn है nitrates वगेरा है फिर जो sartans है कि telmysartans वगेरा enalapril या आप यहाँ पे देख सकते हैं desoxins के जो tablet से और beta blockers के अंदर आप देखें तो metaprolol है bisprolol है carvedilol है तो यह सब medications जो है वो patient को जो है वो prescribe की जाती है तो these all are the RX only यह समझे these all are RX only medications these all are the RX only medications सभी के उपर आप देखे यह भी RX है this is also the RX these all are the RX so don't do the self medication यह point आप के लिए खास important की यह सभी medications prescription based medications होती है कभी भी उसका miss use नहीं करना चाहिए ना ही बिना prescription के उसको use करनी चाहिए तो these all are the RX only medications don't do the self medication next is arrest and reversal of the disease progression and prolongation of the survival कि जो survival को prolong करने के लिए और जो हम reversal करते हैं कि disease को normal करवाने के लिए जो use के जाते देटास EC inhibitors and 81 antagonist के जो angi-dense receptor blocker से तो इसके उपर भी हमने recent में भी lecture बनाया था आपके लिए detail में कि 81 receptor antagonist as well as EC inhibitors तो वो हमने detail में mechanism जानी थी तो यहाँ पे हम यह lecture में discuss नहीं करेंगे आप यहाँ पे eye button पे क्लिक करके EC inhibitors 81 antagonist सभी के lectures देख सकते हैं फिर beta blockers option रहता है treatment के अंदर then यह एक नया option है IF channel blockers IF channel blocker और inhibitor का जिसका medication है evabradin ते abort का यहाँ पे product आप देख सकते है evabradin this is also a RX only medication abort का यह product देख सकते हैं जिसकी strength है 5MG का यह tablet तो यह भी prescription medication है उसके अलावा aldosterone antagonist हम देखे तो जिसके अंदर spironolacton it is also RX only medication prescription drug है यह and apirin non तीस जो है अलग-अलग medications की जो use होती है for the treatment of congestive heart failure अब बात है कि awareness फेलानी की सभी के अंदर तो उसी के लिए जो है वो world heart day world heart day को celebrate किया जता है to keep the heart healthy keep the heart healthy की heart को healthy रखना जो है वो बहुत ही जरूरी है जिसके कारण हर साल जो है वो world health day 29 September को celebrate किया जता है तो world heart day WHD जो हम कहते है world heart day is meant to raise the awareness that cardiovascular disease जो हम कहते है including the heart disease and stroke is world's leading course of death claiming 17.9 million lives each year तो हम विश्वा की सबसे बड़ी जो this is जो हम कहे है कि जिसके कारण death होती है leading cause of death in world that is the heart failure and 17.9 million जितने लोग हर साल इससे जो है उनकी जो life है इससे का कारण affect होती है the occasion highlight the action that individual can take the prevent and control the cardiovascular diseases stay healthy and be healthy तो यही बात है कि keep your heart healthy तिसलिए ये world heart day जो है वो मनाय जता है 29 सप्टेंबर को so thank you friends for returning this lecture get our lecture pdfs on our app farmer rocks कि यह जो lectures होते है उसके pdf and ppt's आपको farmer rocks की app उपर मिल जाएगी affordable price के अंदर और यह important हो सकते है सब आप के competitive exams के अंदर so thank you friends for watching जरूर से वीडियो को like करिए comment करिए share करिए and valuable comments करिए join कर सकते हैं हमारे whatsapp groups access कर सकते हैं study material test series video lecture और आप farmer rocks so good luck and all the best test you you